आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारे सामने प्रश्न है कि सिद्ध कीजिए कि रेखा x धन एक बटे दो बराबर y धन एक बटे तीन बराबर z धन एक बटे चार और समतल x धन दो y धन तीन z ऋण चौदह बराबर शून्य और तीन x धन चार y धन पाँच z ऋण छब्बीस बराबर शून्य समतली हैं, उनकेप्रतिच्छेद-बिंदुओं के नियामक ज्ञात कीजिए, ऐसा बोला जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ से हम देख सकते हैं, सबसे पहले हम इन दो समतलों को लें तो हमारे पास क्या है, x धन दो वाई धन तीन जेड ऋण चौदह बराबर शून्य व तीन एक्स धन चार वाई धन पाँच जेड ऋण छब्बीस बराबर शून्य। ये हमारे पास हम देख सकते हैं दो समतल दिए गए हैं। तो यहाँ से यदि हम देखें तो इनके अभिलंब के दिक् अनुपात हमारे पास क्या हो जाएंगे, अभिलंब के दिक् अनुपात दिक् अनुपात क्रमशः क्रमशः हमारे पास क्या हो जाएंगे, देख सकते हैं एक्स गुणांक एक है तो यहाँ से एक दो तीन तथा तीन चार पाँच, ये हमारे पास इनके अभिलंब के दिक् अनुपात हो गए। अब दोस्तों यदि हमारे पास ये प्लेन कुछ इस प्रकार है, ये प्लेन कुछ इस प्रकार से इन्हें हम देखें, यहाँ पे यह दो प्लेन है, दो प्लेनों को हम इस प्रकार से दर्शा लेते हैं। चलिए ये समतलीय हैं। अब यहाँ पर हम मान लेते हैं कि माना माना कोई रेखा कोई रेखा दोनों प्लेनों पर स्थित है, इन समतलों पर समतलों पर स्थित है स्थित है ऐसा मान लेते हैं। तो यहाँ से एक रेखा यहाँ हम यदि यहाँ से ले जाएं, ये रेखा इस प्रकार से गई, इसी समतल पर स्थित है तथा जिसका दिग अनुपात जिसका दिग अनुपात क्या है हमारे पास ए बी सी है, ऐसा हमने मान लिया। इस स्थिति में दोस्तों हम देख सकते हैं हमने इनके अभिलंबों का दिक् अनुपात लिखा हुआ है। तो इनके अभिलंब किस प्रकार होंगे, ये इस प्रकार होंगे। तो यहाँ से हम देख सकते हैं जो इनके अभिलंब हैं यह अवश्य ही यहाँ पर रेखा से लंबवत होंगे। तो यहाँ से हम लिख पाएंगे अतः लंबवत होने की स्थिति में क्या होता है, उनके क्रमशः जो दिक् अनुपात है उनका गुणा किसके बराबर होना चाहिए, शून्य के बराबर होना चाहिए। तो यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएगा, जो रेखा का दिक् अनुपात है पहले प्लेन का दिक् अनुपात को लें तो उसके साथ जो गुणा है उसका योग शून्य के बराबर होना चाहिए। तो क्या आ जाएगा, ए धन दो बी धन तीन सी बराबर शून्य। इसी प्रकार दूसरे समतल के लिए भी क्या आ जाएगा? तीन ए धन चार बी धन पाँच सी बराबर शून्य, यह हमारे पास आ जाएगा। तो दोस्तों इन दोनों समीकरणों को हल करेंगे तो वज्र गुणनखंड विधि लगा लेते हैं। ए बराबर क्या हो जाएगा? दो पंचे दस, यहाँ से आ जाएगा दो पंचे दस ऋण चार तिया बारह बराबर बी के लिए हमारे पास क्या आ जाएगा? ये तीन गुणित तीन तो तीन तिया नौ ऋण एक गुणित पाँच यहाँ से हो जाएगा तो पाँच कम पाँच हो गया बराबर सी बराबर हमारे पास क्या हो जाएगा यहाँ से? सी बराबर एक गुणित चार तो हो जाएगा चार ऋण तीन गुणित दो तो हो जाएगा छः हमारे पास। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं हमारे पास इसको हम के के बराबर भी मान लेते हैं, बराबर के हमने मान लिया। तो यहाँ से ए बटे क्या हमारे पास ऋण दो, बी बटे चार, सी बटे ऋण दो बराबर के, ये हमने माना हुआ है। तो यहाँ से दोस्तों हम देख सकते हैं सभी में से पहले तो हमारे पास दो भाग से जाएँगे, ऋण दो से भाग दे दें तो ऋण चिन्ह भी चल देगा, दो भी गया तो यहाँ आ जाएगा ऋण दो, यहाँ से ऋण दो कट गया तो क्या आ गया हमारे पास ए बटे एक, बी बटे ऋण दो, सी बटे एक बराबर के। तो इस प्रकार हमारे पास क्या आ गया, ए का मान के, बी का मान ऋण दो के व सी का मान हमारे पास के हमारे पास आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से हम लिखेंगे अतः तो रेखा का समीकरण हमारे पास क्या हो जाएगा, x ऋण एक्स वन बटे ए बराबर y ऋण वाई वन बटे बी बराबर z ऋण जेड वन बटे सी, जहाँ ए बी सी इसके दिग अनुपात तथा x one y one z one से होकर यह रेखा जाती है। तो यहाँ से दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम मान लेंगे माना माना यहाँ से z1 बराबर शून्य, यह बिंदु हमारे हम मान लेते हैं। तब तब यहाँ पे चूंकि हम देख सकते हैं यह जो रेखा है, यह जो दो समतल दिए गए थे उस पर स्थित थे, तो यहाँ से उस स्थिति में हम देखेंगे कि समतल के लिए x और y के मान हमारे पास क्या आते हैं। इसे दे देते हैं समीकरण पहला, इसे दे देते हैं समीकरण दूसरा, और हम लिखेंगे समीकरण एक व दो से यहाँ पर z का मान जब हम शून्य रख देंगे तो समतलों के समीकरण में हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, x धन दो वाई जेड जेड बराबर तो हमने शून्य रख दिया, और यहाँ से चौदह को दूसरे पक्ष में ले जाए बराबर चौदह आ गया। इसी प्रकार तीन एक्स धन चार वाई जेड को शून्य रख दिया, छब्बीस को दूसरे पक्ष में ले जाएंगे तो बराबर छब्बीस आ जाएगा। अब दोनों समीकरणों को हम आपस में घटा देते हैं, परंतु साथ ही साथ हम यहाँ क्या करेंगे, हम यह जो पहला समीकरण है इसमें पूरे समीकरण में क्या करेंगे, दो का गुणा कर देंगे। तो यहाँ से हम देख सकते हैं हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा दो एक्स, यहाँ दो गुणित दो तो दो दूनी चार और चौदह दूनी अट्ठाईस हो गया। तो यहाँ से इसे हम आपस में घटा देंगे कुछ इस प्रकार। हमारे पास क्या आ जाएगा? ऋण x, यह दोनों आपस में कट गया, बराबर दो। तो x बराबर क्या आ गया? ऋण दो। X बराबर जब हम ऋण दो रखेंगे तो वह मान हमें क्या प्राप्त हो जाएगा? यहाँ से हमारे पास पहले समीकरण क्या था? X धन दो वाई बराबर चौदह। तो x का मान ऋण दो रख देंगे तो यहाँ से हमारे पास कुछ इस प्रकार से बन जाएगा। तो दो वाई बराबर यहाँ ऋण दो है तो चौदह और दो सोलह हो गया तो y का मान कितना आ गया हमारे पास आठ। तो x बराबर ऋण दो प्राप्त हो गया और y बराबर आठ प्राप्त हो गया। तो इस प्रकार हम क्या करेंगे, एक बिंदु x1 बराबर ऋण दो और y1 बराबर हम आठ ले लेंगे और z1 का मान तो शून्य है ही हमारे पास। तो यहाँ से इसे देते हैं हम समीकरण तीसरा और हम लिखेंगे समीकरण तीन से हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ से हम लिख पाएंगे x ऋण, यहाँ ऋण दो है तो ऋण ऋण हो जाएगा धन बटे a का मान हमारे पास क्या है, a का मान है k बराबर y ऋण आठ बटे ऋण दो के व z ऋण शून्य बटे के। तो इस प्रकार k k k हमारे पास कट गया, आया हमारे पास x धन दो बटे एक बराबर y ऋण आठ बटे ऋण दो बराबर z बटे एक, ये हमारे पास आया। अब दोस्तों यहाँ यदि हम आगे देखें, यहाँ से हमें क्या बोला है कि प्रतिच्छेद बिंदु हमें निकालना है इनके, या रेखा और इन समतलों का प्रतिच्छेद बिंदु निकालना है। तो यहाँ से जो हमें रेखा दिया गया है तो हम इसे लिख लेते हैं, दिया है, दिया है जो रेखा में दिया है वो क्या है, x धन एक बटे दो, y धन एक बटे तीन और z धन एक बटे चार। तो लिख लेते हैं x धन एक बटे दो, y धन एक बटे तीन व z धन एक बटे चार, ये हमने लिख लिया। अब दोस्तों यह जो दो रेखाएं हैं यह आपस में क्या होंगे, यदि समतलीय होंगे तो यहाँ से हम लिखेंगे, इसे देते हैं समीकरण चौथा, इसे देते हैं समीकरण पांचवा। अब चूंकि यह जो रेखा चार है वह हमारे दिए गए समतलों पर स्थित है, अर्थात यदि यह दोनों रेखाएं यदि समतलीय हो गए तो यह सिद्ध हो जाएगा कि यह जो रेखा हमारी दी गई थी वह उन समतलों से भी समतलीय होगा। तो यहाँ से हम लिखेंगे यदि रेखा चार व पाँच समतलीय हैं तब, तो दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं हमारे पास एक सूत्र होता है समतलीय होने के लिए, तो यहाँ हमने हमारा सूत्र लिख लिया है। यहाँ से हम देख सकते हैं x one y one z one हम यहाँ पे समीकरण चार के लिए, x two y two z two हम समीकरण पाँच के लिए मान लेते हैं, तथा इसी प्रकार a one b one c one हम समीकरण चार के लिए व a two b two c two समीकरण पाँच के लिए मान लेते हैं। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, हम क्या क्या करते हैं यहाँ पे हमें समतलीय सिद्ध करना है तो इसके लिए हम इसका बायां पक्ष ले लेते हैं। यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ से सारणिक में हम लिख लेते हैं, यहाँ से हम देख सकते हैं x2 के लिए देखें तो हमारे पास क्या मान है, ऋण एक है, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं इसे ऋण एक ऋण x1 के लिए देखिए मान क्या है, ऋण दो है, तो ऋण एक ऋण दो धन दो हो जाएगा। इसी प्रकार ऋण एक ऋण y1 के लिए मान क्या है, आठ है। इसी प्रकार ऋण एक ऋण z1 के लिए मान क्या है, शून्य है। A one A one B one C one के लिए एक ऋण दो व एक हमारे पास है। A two B two C two के लिए दो तीन व चार है, दो तीन व चार। तो यहाँ से हम देख सकते हैं हमारे पास क्या मान प्राप्त हुए, हमारे पास है ऋण एक धन दो एक, ये हो गया ऋण नौ तथा यह ऋण एक, एक ऋण दो एक व दो तीन चार, ये हमारी क्या हो गई, सारणी हो गई। तो यहाँ से दोस्तों इसका यदि हम विस्तार करें तो हमें क्या प्राप्त होगा, यहाँ से विस्तार करने पर एक गुणित ऋण ऋण दो गुणित चार क्या आ जाएगा, ऋण आठ ऋण तीन एकम तीन ऋण ऋण नौ क्या हो जाएगा, धन नौ हो जाएगा, और यहाँ से चार एकम चार ऋण दो एकम दो ऋण एक गुणित तीन एकम तीन ऋण दो गुणित ऋण दो तो क्या हो जाएगा, ऋण चार, तो ये हो गया धन चार। तो इस प्रकार हल करने पर यह आ जाएगा ऋण ग्यारह धन नौ गुणित चार ऋण दो तो ये हो जाएगा नौ तीन अट्ठारह ऋण एक गुणित चार तीन सात हो जाएगा सात। तो हम देख सकते हैं ऋण ग्यारह ऋण सात ऋण अट्ठारह हो गया, धन अट्ठारह है, दोनों आपस में कटे, बराबर हो गया शून्य। अतः हमारा दाहिना पक्ष आ गया, इसलिए हम कह सकते हैं अतः रेखाएँ समतलीय हैं, समतलीय हैं, इसलिए समतल समतल एक दो तथा रेखा, यहाँ पे दी हुई रेखा को हमने रेखा पाँच बताया है, तो यहाँ से हम लिखेंगे रेखा पाँच समतलीय है, समतलीय है, ये हमने सिद्ध किया। अब आगे प्रश्न में क्या बोला था कि हमें क्या करना है, प्रतिच्छेद बिंदु के मान निकालना है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, जैसा कि हम हम देख चुके हैं कि हमने पहले यहाँ पर एक रेखा का समीकरण निकाला। यह जो रेखा का समीकरण हमने निकाला है, यह रेखा उभयनिष्ठ रेखा है दोनों दिए गए समतलों के लिए। और यहाँ से इस रेखा से यदि हम दी गई रेखा के बिंदु निकाल लें तो इससे हमें क्या मिल जाएँगे? प्रतिच्छेद बिंदु मिल जाएँगे। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम लिखेंगे समीकरण पाँच से, समीकरण पाँच से जो हमें रेखा दी गई है, वहाँ से यदि हम देखें तो हम क्या करेंगे, मान लेते हैं माना कि x धन एक बटे दो बराबर y धन एक बटे तीन बराबर z धन एक बटे चार बराबर r, ये हमने मान लिया। तो इस प्रकार हमारे पास क्या आ जाएगा, x बराबर दो आर ऋण एक, y बराबर तीन आर ऋण एक व z बराबर चार आर ऋण एक, यह हमें प्राप्त हो जाएगा। तो दोस्तों यदि जो उभयनिष्ठ रेखा हमने निकाली थी समीकरण चार के अनुसार, तो यहाँ से यदि हम यह जो बिंदु हमने निकाले हैं, यदि इनके मान हम उस रेखा पर रखें तो वह उसे क्या करना चाहिए, संतुष्ट करना चाहिए, चूंकि क्या है, समतुल्य है। तो यहाँ से हम लिखेंगे चूंकि रेखा चार व पाँच समतलीय है, अतः बिंदुओं के मान रखने पर, बिंदुओं के मान रखने पर तो क्या प्राप्त हो जाएगा यहाँ से हमें, यहाँ से हम देख सकते हैं समीकरण चार जो हमारे पास है, वहाँ हम क्या करेंगे, एक्स वाई जेड के मान रख देंगे, चूंकि संतुष्ट करेगा। तो यहाँ से एक्स की जगह हम रख देंगे दो आर ऋण एक, दो आर ऋण एक और धन दो हमें दिया गया है, धन दो बटे में एक है बराबर इसी प्रकार, इस प्रकार यहाँ से y ऋण आठ बटे ऋण दो है तो y की जगह तीन आर ऋण एक ऋण आठ बटे ऋण दो बराबर इसी प्रकार आगे हमारे पास क्या है, z धन z बटे एक है तो z का मान क्या है, चार आर ऋण एक बटे एक हमारे पास है। तो यहाँ से दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ से हम इन दो पदों का तुलना करेंगे, वो आर के मान निकालने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, दो आर धन एक यहाँ से आया बराबर तीन आर ऋण नौ और ऋण दो यहाँ पे है, इस पक्ष में हम गुणा कर देंगे, पक्षांतर करने पर गुणित दो हो जाएगा। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, ऋण चार आर ऋण दो बराबर तीन आर ऋण नौ। तो इस प्रकार हमारे पास क्या आ जाएगा, ऋण दो धन नौ पक्षांतर करने पर और तीन आर धन चार आर, तो यहाँ से क्या आया, चार तीन सात, तो सात आर और नौ ऋण दो तो भी सात, दोनों पक्षों से सात कटा, तो आर का मान क्या आया हमारे पास, एक प्राप्त हुआ। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, अतः आर का मान लिए गए बिंदुओं पर, लिए गए बिंदुओं पर रखने से हमें क्या प्राप्त हो जाएगा? X बराबर क्या दिया है? X बराबर हमने यहाँ से निकाला है दो आर ऋण एक, y बराबर तीन आर ऋण एक व z बराबर चार आर ऋण एक। तो यहाँ से क्या आ जाएगा? R बराबर एक रखेंगे तो यहाँ से आ जाएगा दो एकम दो और ऋण एक तो एक, यहाँ से तीन एकम तीन ऋण एक दो, चार एकम चार ऋण एक तीन, तो एक दो तीन हमारे पास आ गया। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं अतः एक दो तीन प्रतिच्छेद बिंदु है, प्रतिच्छेद बिंदु है। तो उम्मीद है आप लोग को यह सवाल समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।